तो फ्रेंड्स, ये बारह बजे रात का वीडियो है और अभी मैं शूट कर रही थी क्योंकि दिन में टाइम नहीं मिलता है। तो हेलो एवरीवन, आप लोग सब कैसे हैं? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये दो दिन पहले का मैं वीडियो आप लोगों से, आप लोगों से शेयर कर रही हूँ क्योंकि दो दिन पहले वाला वीडियो मैं एडिट नहीं कर पाई थी। और यहाँ मैं दो दिन पहले जो राशन लाई थी उसको डब्बों में रख दे रही थी। मैं ऐसी ही बाल्टी में रख दी थी और उसे पलटी नहीं थी डब्बों में। तो चावल को मैं पलट दे रही हूँ, इसे देखिए बाल्टी रखी हूँ उसके लिए। स्टील का दो ड्रम है, लेकिन इतना ज़्यादा चावल नहीं होता है कि मैं उसमें रखूँ। पच्चीस के जी, पचास के जी का है ड्रम, तो इसलिए मैं इसी बाल्टी में रख देती हूँ। और जितने खाली हो रहे थे बैग थैला जो भी है तो उसे मैं बेड पर रखते जा रही थी। और उधर देखिए सब्जी भी मैं लाई थी। तो इस तरह से मैं सब जगह सब सामान को उसके जगह पर रख रही थी। और मुझे खड़ा होकर नहीं काम करने में बन रहा था, इसलिए मैं बैठ गई और सारे डब्बों डब्बों को खोल खोल कर और फिर से एक बार साफ़ कर ली, क्योंकि थोड़े दिन में ही चिपचिपाहट हो जाती है। और देखिए मैं दाल और जितने भी राशन के सामान है सब लाई थी, तो उसे कैंची से काट ले रही थी और डब्बों में भर रही थी। तो यहाँ मैं चना भर ले रही हूँ। और मेरे हस्बैंड बोल रहे थे बड़ा डब्बा में भरो नहीं तो आएगा नहीं, एक केजी का है। तो फिर एक केजी वाला डब्बा में भरने लगी चना को। और फिर धीरे धीरे मैं सारा सामान भर रही थी। और मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि ज़्यादा बड़ा वीडियो मत बनाना, क्योंकि लोग ज़्यादा देखना नहीं पसंद करते हैं बड़े वीडियो को, छोटा ही बनाओ ताकि लोगों को पसंद भी आए। और टाइम ही नहीं मिल पाता है कि वीडियो छोटा छोटा भी शूट कर पाऊँ। होता तो बहुत सारा काम है, लेकिन शूट नहीं कर पाते हैं हम लोग, क्योंकि घर भी संभालना रहता है और बाहर को भी संभालना रहता है। फिर भी इसमें ही टाइम निकाल कर मैं थोड़ा वीडियो भी शूट कर ले लिया करती हूँ। और रात हो चाहे दिन हो, मैं ये नहीं देखती हूँ कि रात है या दिन है, घर को साफ़ रखना है तो मैं रात को भी जगह पर सारा सामान रख कर ही सोती हूँ, ताकि सुबह जल्दीबाजी में केवल झाड़ू पोछा मुझे करना पड़े और कुछ ना करना पड़े। तो देखिए मैं सारे डब्बों को लगा ले रही हूँ। अब बहुत सा ये जो आप बाल्टी देख रहे हैं, इसमें मैं राशन ला कर रख दिया करती हूँ और फिर धीरे धीरे सब डब्बों में पलटती हूँ जो मुझे डब्बों में रखना रहता है। बाकी सारा सामान इसी बाल्टी में रहने देती हूँ, जिसका यूज नहीं रहता है। डब दो दो पैकेट जैसे तीन पैकेट खरीद लेती हूँ तो उसे इस बाल्टी में रख देती हूँ और बाकी का सामान पलट लिया करती हूँ। तो फ्रेंड्स, एक औरत चाहे तो घर को स्वर्ग या नरक बनाना उसी के हाथ में है। यदि औरत चाहे तो कुछ भी कर सकती है।
तो देखिए, मैं अपना टाइम निकाल कर घर को भी साफ़ रखती हूँ और साथ साथ वीडियो भी अपना शूट करती हूँ और टाइम पर मुझे आ, मैं दिन में तो नहीं लेकिन हाँ शाम को अपने शॉप पर चले जाया करती हूँ और इसी में से टाइम निकाल कर मैं बच्चों को पर भी ध्यान देती हूँ। जैसे सुहानी तो खुद से अपना पढ़ाई करती है क्योंकि वो तो टेंथ में चल गई, लेकिन सक्षम को मैं एक दो घंटे पढ़ा लिया करती हूँ जो मुझे समझ में आता है। बाकी के लिए तो मैं ट्यूशन उसे लगा दी हूँ। तो लोग सोचते हैं कि खाली टाइम खाली ये वीडियो बनाती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं खाली वीडियो नहीं बनाती हूँ, घर को भी साफ़ सुथरा रखती हूँ और साथ ही साथ ही घर के साथ साथ बच्चों पर भी ध्यान देती हूँ। और हमारा एक काम है, एक काम है यूट्यूब पर काम करना, ये एक वर्क की तरह मैं कर रही हूँ, ये ना कि शौक़ से कर रही हूँ। ये यूट्यूब पर मैं, जिसे आप ऑफिस जाते हो, अपना कोई बिजनेस करते हो, तो इसी तरह मैं भी ये आप मेरा एक काम ही समझ लीजिए कि टाइम पर मुझे वीडियो डालना है, इसलिए मैं शूट करती हूँ और थोड़ा बहुत ही शूट कर पाती हूँ, ज़्यादा आजकल तो कर भी नहीं पा रही हूँ गर्मी के वजह से। तो इसलिए शायद मेरा वीडियो आजकल एक दो दिन बीच हो जाता होगा, वरना तो मैं रेगुलर काम करती हूँ यूट्यूब पर भी। और बाहर से थोड़ा शोरगुल की आवाज़ आ रहा आ रहा है जब मैं वीडियो को एडिट कर रही हूँ तो, क्योंकि हमारा घर और पीछे वाला घर एकदम बिल्कुल सामने सामने है, एक हाथ की दूरी पर है, जिससे कि आवाज़ उनकी आवाज़ हमारे तक और हमारी आवाज़ उनके तक पहुँचती है, इसलिए थोड़ा धीरे धीरे ही बोलना पड़ता है। और तो देखिए मैं सारा सामान भर ली और मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं कितना देर का वीडियो बनाते जा रही है, थोड़ा छोटा करो वीडियो, अब अब रख दो, क्योंकि वही शूट कर रहे थे। और मैंने हॉल में अभी पंखा नहीं लगाया है, या टाइम ही नहीं मिल पा रहा कि हम पंखा भी लगवा पाएँ, या धूप सुबह बहुत ज़्यादा हो जाता है और शाम को मेरे हस्बैंड रहते नहीं हैं, तो इसलिए बोल रहे थे कि पसीना पसीना मैं हो गया हूँ, तुम अब वीडियो बंद करो। तो फिर मैं बोली कि थोड़े देर के लिए और और आप पकड़ लीजिए तो पूरा वीडियो हो जाएगा। और पीछे आप देख रहे होंगे टेबल पर बहुत सारा सामान रखा हुआ है, तो ये मैं वॉशिंग मशीन के अंदर रखती हूँ और जब कपड़ा धुलती हूँ तो इसे मुझे निकालना पड़ता है। तो आज मैं दोपहर में मशीन लगाई थी तो ये सारा चीज़ मैं निकाल कर टेबल पर रख दी हूँ। और फिर उसके बाद जब थोड़ा सा उसका गंध हट जाता है वॉशिंग मशीन का, तब मैं इसे फिर से रख दिया करती हूँ। और दो दिन भी नहीं हुए थे डब्बे साफ़ किए और ऊपर फिर से चिपचिपाहट सी हो गई थी, तो मैं उसे सबको साफ़ कर कर को फिर से एक बार रख रही थी। एक बार कपड़ा से पोंछ लेती हूँ, जितना भी डस्ट उस्ट होगा सारा निकल जाएगा और साफ़ हो जाएगा मेरा डब्बा।
तो इस तरह से मैं घर और बाहर को मैनेज करती हूँ फ्रेंड्स। और फिर भी लोग बोलते हैं कि आप वीडियो पे डालते ही क्या हो, कुछ ख़ास नहीं मज़ा आता है। तो फ्रेंड्स आपको बता दूँ कि जो भी जान पहचान के लोग हैं, फ्रेंड्स रिलेटिव कोई भी जान पहचान का है, वो वीडियो को लाइक नहीं करता है। हाँ, बुराइयाँ ज़रूर कर देता है, लाइक किसी की भी नहीं आती है, क्योंकि लाइक आने से पता चलता है कि हाँ चार लाइक हुए, पाँच लाइक हुए। जब मेरे एक लाइक हो रहे हैं यानी कि मेरे ही हस्बैंड करते होंगे या या फिर हमारे दूसरे फ़ोन से होते होंगे, क्योंकि किसी के लाइक नहीं रहते हैं। लेकिन हाँ, बुराइयाँ बहुत भर भर कर लोग करते हैं। तो खैर जिसको बुराइयाँ करनी है करें, आ, मेरा काम है वीडियो बनाना और अच्छा से अच्छा वीडियो बनाना, यही मेरा काम है। और मैं बाहर जाकर ज़्यादा नहीं बना पाती हूँ, तो बस घर पे ही बनाती हूँ। तो आप लोगों को कैसा लगा?